हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो पिछले वीडियो में हमने आप सभी को वर्ग समीकरण को हल करना सिखाया था, यानी ऐसे वर्ग समीकरण जो एक्स स्क्वायर बराबर के के रूप में थे, उनका हल हमने सिखाया था। इस वीडियो में हम ऐसे समीकरण का हल सिखाएंगे जो इस रूप के होंगे, यानी A x square plus b x plus c के रूप के होंगे, तो इनको कैसे सॉल्व किया जाएगा। तो आइए हम इनको सॉल्व करना सीखते हैं। तो ऐसे समीकरण को सॉल्व करने के लिए हम इनका गुणनखंड करते हैं। जब कोई भी बीजी व्यंजक a x square plus b x plus c बराबर जीरो इस रूप का हो, तो सबसे पहले इसका हम गुणनखंड करेंगे, यानी सी का ए के साथ गुणा करेंगे। अगर यहाँ धन है तो उसका ऐसा गुणनखंड करके कि जोड़ने पर बी के बराबर हो। तो यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर एक्स स्क्वायर का गुणांक एक है और यहाँ माइनस चौवालीस है। तो अब इस चौवालीस का ऐसा गुणनखंड करेंगे कि घटाने पर यहाँ जो एक्स का गुणांक है उसके बराबर आए। तो यहाँ पर देखिए हम लिख रहे हैं चौवालीस माइनस चौवालीस, इसको लिखेंगे ग्यारह गुणे ऋण चार, ग्यारह चौक चौवालीस होता है। अब इसी सात को हम ग्यारह और चार दो गुणनखंडों के रूप में तोड़ेंगे। तो यहाँ हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर प्लस ग्यारह एक्स ऋण सात एक्स ऋण चौवालीस बराबर जीरो। अब हमने इसका गुणनखंड कर दिया कि सात का ऐसा गुणन, यहाँ पर चौवालीस का ऐसा गुणनखंड किया कि घटाने पर सात की ग्यारह में से सॉरी ग्यारह में से जब चार घटाएंगे, ग्यारह चौक चौवालीस होता है, यहाँ हम चार लिखेंगे। यहाँ हमने लिखा है ग्यारह चौक चौवालीस, तो ग्यारह में से जब चार घटाएंगे तो यहाँ सात आएगा। तो अब हम इसका गुणनखंड करेंगे तो यहाँ इन दोनों में देख रहे हैं एक्स कॉमन है, तो यहाँ हम एक्स कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ एक्स बचेगा प्लस ग्यारह बच जाएगा। कॉमन लेने का मतलब इस संख्या से इसमें भाग दिया जाएगा। तो एक्स स्क्वायर में जब एक्स से हम भाग देंगे तो यहाँ एक्स बचेगा, ग्यारह एक्स में जब ग्यारह से भाग देंगे तो यहाँ पर ग्यारह बच जाएगा। अब इन दोनों में देख रहे हैं माइनस चार कॉमन है, अब यहाँ माइनस चार कॉमन लेंगे तो, तो यहाँ पर एक्स बचेगा और यहाँ प्लस बचेगा और चार का ग्यारह चौवालीस में जब भाग देंगे तो यहाँ ग्यारह बचेगा, बराबर जीरो हो जाएगा। तो यहाँ ध्यान देना है गुणनखंड करते समय जो चीज जो व्यंजक इसमें बचेगा वही इसमें भी बचेगा। अब यहाँ लिखेंगे या एक्स प्लस ग्यारह कॉमन है तो एक्स प्लस ग्यारह को कॉमन ले लेंगे। अब यहाँ बचेगा एक्स और यहाँ बचेगा चार माइनस फोर, तो एक्स प्लस ग्यारह एक ब्रैकेट में होगा और एक्स माइनस फोर दूसरे ब्रैकेट में बराबर जीरो। अब दो व्यंजकों का गुणनफल जीरो के बराबर है तो या तो पहला व्यंजक जीरो होगा या तो दूसरा। तो यदि एक्स प्लस ग्यारह बराबर ज़ीरो तो एक्स बराबर हो जाएगा माइनस ग्यारह। एक्स प्लस ग्यारह बराबर ज़ीरो तो एक्स बराबर माइनस ग्यारह, इधर ले जाएँगे प्लस है तो माइनस हो जाएगा दाहिने पक्ष में। और यदि x माइनस फोर बराबर ज़ीरो तो x बराबर हो जाएगा, दाहिने पक्ष में ले जाएँगे तो माइनस है तो प्लस हो जाएगा फोर। तो यही x के दो मान प्राप्त होंगे, x बराबर माइनस ग्यारह, x बराबर चार, और यही आंसर होगा। तो इस तरीके से अगर ऐसे बीजी व्यंजक दिए जाएँ तो उनका हम गुणनखंड करके उनका मान निकाल लेते हैं। आशा करता हूँ कि ये सवाल आपकी समझ में आ गया होगा। अब आइए अगला सवाल देखते हैं। Three x square plus ten x minus eight. यहाँ पर हम माइनस एट का तीन में गुणा करेंगे तो माइनस एट गुणे तीन तो ये हो जाएगा माइनस चौबीस, आठ त्रिक चौबीस हो जाएगा। अब इस माइनस चौबीस का ऐसा गुणनखंड करेंगे कि घटाने पर दस के बराबर आ जाए यहाँ पर, तो चौ माइनस चौबीस। अब इसको हम बारह गुणे ऋण दो कर देंगे, बारह दूनी चौबीस होता है। अब इसको हम इन दोनों खंडों में तोड़ देंगे तो ये हमारा हो जाएगा या three x square plus twelve x minus two x minus eight बराबर ज़ीरो। अब हमने दस का ऐसा गुणनखंड किया, दस एक्स को हमने बारह एक्स और ऋण दो एक्स के रूप में लिख दिया। ध्यान देना है, इसको इस तरीके से तोड़ते हैं कि दोनों, इन दोनों के गुणनफल का गुणनखंड होना चाहिए। अब यहाँ पर थ्री एक्स दोनों में कॉमन ले लेंगे, या थ्री एक्स जब कॉमन लेंगे तो यहाँ बचेगा एक्स और यहाँ बचेगा तीन चौके बारह, फोर, एक्स प्लस फोर। अब इन दोनों में माइनस टू कॉमन लेंगे तो यहाँ पर एक्स बचेगा प्लस फोर बचेगा, बराबर ज़ीरो हो जाएगा। अब यहाँ देख रहे हैं दोनों में एक्स प्लस फोर कॉमन है तो एक्स प्लस फोर को कॉमन ले लेंगे, यहाँ बचेगा थ्री एक्स और यहाँ बचेगा माइनस टू बराबर ज़ीरो। तो इस तरीके से अब इन दोनों का गुणनफल ज़ीरो है तो दोनों अलग अलग ज़ीरो के बराबर होंगे। तो यदि x प्लस फोर बराबर ज़ीरो तो x बराबर हो जाएगा माइनस चार माइनस चार। इसको दाहिने पक्ष में पक्षांतर करेंगे तो प्लस है तो माइनस हो जाएगा। और यदि थ्री एक्स माइनस टू बराबर ज़ीरो हो जाएगा तो थ्री एक्स बराबर दो हो जाएगा तो एक्स बराबर यहाँ पर हो जाएगा दो बटे तीन, दो बटे तीन। तो इस तरीके से पहले का मान आया माइनस फोर, दूसरा मान आया हमारा दो बटे तीन, और यही हमारा आंसर होगा।
तो इस तरीके से अगर इस रूप के हों a x square plus b x plus c तो इसका इसके साथ गुणा करेंगे। जो अचर पद है यहाँ एक्स स्क्वायर के गुणांक जो है उसके गुणा करेंगे। इसके बाद जो आएगा उसका ऐसा गुणनखंड करेंगे कि यहाँ पर अगर ऋण रहेगा तो घटाने पर इसके बराबर हो और धन रहेगा तो जोड़ने पर इसके बराबर हो। तो आशा करता हूँ कि ऐसे सवाल भी सॉल्व कर सकते हैं। अब ये रहा हमारा अगला सवाल, एक्स पावर फोर माइनस पच्चीस एक्स स्क्वायर प्लस एक सौ चौवालीस बराबर ज़ीरो। तो यहाँ पर ये चार घात का है, इसलिए इसके चार मान होंगे, एक्स के यहाँ पर चार मान आएँगे। अगर दो घात का रहता है तो उसके दो मान प्राप्त होते हैं, चार घात का रहता है तो उसके चार मान। तो ऐसे सवालों को सॉल्व करने के लिए हम मान लेते हैं, माना अब एक्स का पावर फोर यहाँ दिया गया है, या एक्स स्क्वायर बराबर वाई मानेंगे तो एक्स स्क्वायर बराबर वाई मान लेते हैं। तो ये इस रूप में चेंज हो जाएगा, एक्स पावर फोर बराबर वाई स्क्वायर हो जाएगा। तो अब इसको लिखेंगे वाई स्क्वायर माइनस पच्चीस वाई प्लस एक सौ चौवालीस बराबर ज़ीरो। अब यहाँ ध्यान देना है कि एक सौ चौवालीस का ऐसा गुणनखंड करेंगे कि यहाँ पर जोड़ने पर माइनस पच्चीस आवे। तो हम एक सौ चौवालीस का ऐसा गुणनखंड करेंगे कि जोड़ने पर एक सौ पच्चीस आवे। थे ये सोलह नवा एक सौ चौवालीस, यहाँ पर एक सौ चौवालीस बराबर सोलह गुणे नौ करेंगे, सोलह नवा एक सौ चौवालीस। अब माइनस पच्चीस को हम लिखेंगे, माइनस पच्चीस बराबर माइनस सोलह माइनस नौ, सोलह नौ पच्चीस होता है। इस तरीके से इसको ब्रेक कर लेंगे। अब यहाँ लिखेंगे या वाई स्क्वायर माइनस सोलह x minus nine x plus एक सौ चौवालीस बराबर ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ माइनस माइनस जोड़ा गया है, तो अब यहाँ पर y कॉमन, यहाँ पर ये y है, ये भी y है, तो y कॉमन ले लेंगे यहाँ पर, तो यहाँ y बचेगा माइनस सोलह, माइनस यहाँ नौ कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर भी y बचेगा माइनस सिक्सटीन बराबर ज़ीरो। अब यहाँ y माइनस सिक्सटीन है, y माइनस सिक्सटीन कॉमन ले लेंगे और यहाँ y बचेगा माइनस यहाँ नाइन बचेगा बराबर ज़ीरो हो जाएगा। अब यहाँ पर देख रहे हैं y minus sixteen y minus nine बराबर ज़ीरो, तो या तो ये बराबर ज़ीरो या तो ये बराबर ज़ीरो, तो यदि y माइनस सोलह बराबर ज़ीरो तो y बराबर आ जाएगा हमारा चार।
और यदि y माइनस नाइन बराबर ज़ीरो तो y बराबर आ जाएगा नौ। अब यहाँ पर जो y का मान आया है उसमें हम रख लेंगे। तो x स्क्वायर बराबर y हमने माना है तो x स्क्वायर बराबर यहाँ पर ये सोलह है। X स्क्वायर बराबर सोलह अगर होगा तो x के दो मान प्राप्त होंगे और एक प्लस होगा और एक माइनस, प्लस माइनस फोर हो जाएगा। सोलह का वर्गमूल प्लस माइनस फोर। और दूसरा यक्स स्क्वायर बराबर नाइन है तो इसके भी दो मान प्राप्त होंगे, एक प्लस थ्री और एक माइनस थ्री। यक्स बराबर प्लस माइनस थ्री हो जाएगा। यानी इसके चार मान प्राप्त हो गए, एक प्लस फोर, एक प्लस थ्री, एक माइनस फोर, एक माइनस थ्री, और यही आंसर होगा। इस तरीके से चार घात के अगर सवाल दिए गए हैं, कोई बीजी व्यंजक जो इस रूप के दिया गया है चार घात में, तो उसको हम मान लेते हैं। और जब मान लेंगे तो उसका मान निकालेंगे, उसके आधार पर उसके और दो मान प्राप्त कर सकते हैं। आशा करता हूं कि ये भी सवाल आपकी समझ में आ गया होगा। तो इस तरीके से हमने आज आप सभी को इस वीडियो में a x square plus b x plus c बराबर जीरो के रूप वाले बीजी व्यंजकों का हल कर सिखाने का प्रयास किया। आशा करता हूं कि ये सभी सवाल आपकी समझ में आ गए होंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ इसी तरह के सवालों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।